हिलो दोस्तों मैं सवर अमली का आप सभी का टोपिक स्टेडियो में स्वागत करता हूँ दोस्तों ALP टेक्निशन का आज का तीनों सिप्ट का पेपर हो चुका है अभी इस वीडियो में हम डिसकस करने वाले थर्ड सिप्ट के कुछ कोशन्स जो हमें मिले हैं तो प्लीज इस वीडियो को पूरा एंड तक देखेगा जो दोस्तों अब तक चैनल के साथ में नहीं जुड़ा है तो नीची रेड कल का बटन दबा करके खुद भी जुड़िये और अपने सभी दोस्तों को बताएगा बैल आइकन को ओन रखेगा बैल आइकन ओन रहीगी तो आपके पास नोटिफिकिशन पहुंचते रहेंगे मैथ का दोस्ती तीन रीजनिक करनों से 10GK का लाइप टैस चलता है डेली रात को 11 बजे और देखे दोस्तों मैं अकेडमी की लर्निंग आप पे भी पड़ाता हूँ आपको दोनों सिप्ट का एनलेसिस की वीडियो का लिंक मिल जाएगा वहाँ पे देख सकते हैं फिर इस वीडियो को पूरा एंड तक देखेगा दो वीडियो आपको यहाँ पे मिल जाएगे ठीक है यहाँ पर पहला कोशन है फिर नेक्स्ट था आपका रंजी ट्रोफिक की स्खेल से संबंधित है तो यह राइट आंसर क्या हो जागा किर्केट ठीक है नेक्स्ट था आपका USA किस कॉंटिनेंट में है तो यह देखे बहुत ही सिंपल सा कोशन है नोर्ट अमेरिका में सभी को पता होगा फिर एक नेक्स्ट था आपका Actress Having Foreign Citizenship यानि की UK की citizenship किस Actress के पास में है तो यह आलिया भट इसका राइट आंसर हो जाएगा ठीक है नास कॉम की First Lady Chairman कौन है तो यह हो जाएगा देब जानी गोस इस दी राइट आंसर ठीक है नेक्स्ट आपका कोशन है CEO of Adobe के second shift में भी कोशन पूछा गया था इसका राइट आंसर हो जाएगा सात्मू नारायन इस दी राइट आंसर ठीक है नेक्स्ट आपका था रजिया सुल्तान बिलोंग बाई विच डाइनस्टी यानि की रजिया सुल्तान किस डाइनस्टी से बिलोंग करती थी यह हो जाएगा मामलुक डाइनस्टी यह जो की दिली सल्तनत की जो पूरी आपकी डाइनस्टी थी उसमें एक यह मामलुक डाइन 3 shift में question पूछा गया था, baking soda का formula पूछा गया था, तो क्या हो जाएगा, NAHCO3 is the right answer, फिर glucose का भी formula पूछा गया था, आपका देखे, अलग-अलग shift में question पूछे जाते हैं, ऐसा नहीं होता कि, एक ही paper में 3-4 यह पूछ लिया थे, किसी state में पूछ ले गया होगा, baking soda का, फिर किसी state में पूछ ले गया होगा, glucose का, ठीक है, तो glucose का क्या हो जागा, C6H1206 is the right answer, ठीक है, atmospheric pressure measure by barometer, यह आपका right answer हो जाएगा, barometer से measure किया जाता है, atmospheric pressure, ठीक है, एक question आपका यहाँ था, difference between enzyme and hormone, तो यहाँ पे देखे, दोनों अलग-अलग होते हैं, यह option को देखकर, यह आपका exact answer आप यहाँ पे बता सकते थे, यहाँ पे मैं बता देता हूँ, hormone जो होते हैं, hormone are related by the glands into the blood, ठीक है, तो यह blood में जो आपके flow होता है, उसको हम hormone बोलते हैं, और enzyme is the different, जो की hormone इससे अलग होता है, periodic table से related आपके एक question था, ठीक है, एक क्या कहीं question थे, तो periodic table से actual में question नहीं पता चला है, कि कौन सा question था, बट आप देख सकते हैं, कि बहुत सारे questions periodic table से पूछे जा रहे हैं, यहां washing soda का भी formula पूछा गया था, NA2CO3 is the right answer, ठीक है, कौन के mirror से भी question था, अब actual में question नहीं पता है, कि क्या question था, कौन के mirror से, बट एक question था, इससे भी, ठीक है, देखे, question था आपका group number 17 in periodic table, देखे, group number 17 में, देखे periodic table से मैं बता रहा हूँ, आपको बहुत question आ रहे हैं, तो 17 जो group है, periodic table में, उसमें क्या क्या आता है, उसमें F यानि की fluorine, C I यानि की chlorine, BR means bromine, और I means iodine, और T means astroine, यह आपका हो जाएगा, इसमें तो इन में से आपको देखना था, की कौन सा यहाँ पे पूछा गया था, ठीक है, एक था vinegar, यानि की आपका सिर्का made from which acid, तो बहुत ही simple हो जाएगा, acetic acid, ठीक है, formula of velocity पूछा गया था, displacement upon time, right answer हो जाएगा, ठीक है, तो यह कुछ question थे आपके, current affair के, और science के जो की, third shift में पूछे गए थे, अभी चलते हैं math पे, math में आपका एक question था, की 375 का 56% calculate करिए, तो बहुत ही simple था, 375 multiply हम क्या करेंगे, 56 upon me 100, तो यहाँ 25 से चला जाएगा 15 time, और यह चला जाएगा 4 time, 4 से हम इसको cut करेंगे, 56 को तो यह 14 time, और 15 की 14 में multiply करेंगे, तो जगा 210, यहनि की 210 is the right answer, तो ज़्यादा hard नहीं था, तो बिल्कुल simple था, percentage का अभी तक जो question देखेंगे, मैंने, ज़्यादे तर percentage में, ऐसे ही मतलब question आए है, कि direct आपका किसी भी number का percentage, निकालने को दे दिया जाता है, एक question था, किसी धनराशी के, दो वर्स में साधान तसच चकरवरती ब्याज, करमस यानि की साधान ब्याज में, 8400 रूपए हो जाते हैं, और आपका, साधान ब्याज में 8400 हो जाते हैं, चकरवरती ब्याज में आपके 8652 हो जाते हैं, तो यहाँ पर बताना है ब्याज की वार्षिक दर क्या है तो इस कोशन को मैं आपको पहले भी करा चुका हूँ कैसे करना है देखे दो साल का ऐसा ही आपको देखा simple interest आपको पता है कि दो वर्स का है यह तो एक साल का कितना हो जाएगा 42 सो टीक है simple interest आपको पता है एक साल का 42 आप यहाँ पर ब्याज पर ब्याज वाला जो कॉंसेप्ट है फॉस्ट competitive में आपका जो यहाँ पर इसमे रहा होगा cio वह भी यहाँ पर भी क्योंकि फर्स आयर में चाये simple interest हो चाये आपका compound interest हो वह सेम रहता है तो यहां पर 42 enrolled इसमें भी जायगा। जो ona हो है सपिंग इर में लआ है। तो compound interest ओंपल इंट इंटमस करेंगे मांगे कितना है। यानि की जो कि ऑंपर 252 लगा हैं। यह interest नगा होगा और इंटरे क्टेश वि'll talk किते हैं..., compound interest में भी और simple interest में भी वो आपका 42 ही रहा होगा तो यह जो 252 calculate हुआ है 242 पे हुआ है sorry 4200 पे हुआ है 42 पे हुआ है तो यहाँ पे आप इसको simple interest से calculate कर सकते हैं सीधा सीधा ठीक है SI का formula लगा सकते हैं आप SI बराबर P into R into T upon me 100 ऐसा ही आपको पता चलिया कितना है 252 किस पे calculate हुआ यह आपका 4200 पे time कितना है एक वर्सका है R आप निकाल सकते हैं तो बहुत ही simple बन जाएगा तो यहाँ पे आप 252 लिख सकते हैं P आपका 4200 हो जाएगा R आपका लिख सकते हैं बिल्कुल वैसा का वैसे या फिर X लिख लिए कुछ भी और एक साल की बात की गई है टाइम की तो यहाँ पे वन यार लिख देंगा पॉन में 100 तो यहाँ पे सीधा सीधा इसको cut करेंगे हम 0 से 2 0 cut हो जाएगी क्रोस मल्टिप्लाइ करेंगे तो कितना हो जाएगा R बराबर आपका 252 अपोन में 42 तो 42 से 252 को cut करेंगे 6 परसेंट आजएगा आपका राइट आंसर देखिए अभी आपको अगर यहाँ पे समझ में अच्छे से नहीं हाए वैसे मैंने यह सारे कोशन कवर करा रखें आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा क्योंकि यह अभी जो गुरूप D का एक्जाम होने वाला है उसमें भी यह बहुत इंपोर्टेंट रहने वाला है इस टाइप के कुशन ठीक है तो मैं दुबार से आपको कवर करा दूँगा एक यहाँ पे था कि लंबाई इंक्रीज हुई इस रेशो में 6 और 7 के रेशो में लंबा ऐग्रीज हुई है और recipients 5 और 7 के रेशो में तो यहाँ पे बताना था छेतरफल की मैं किस अनुपाथ में कमी आएगी तो यहाँ पर आपको सीधा-सीधा चेतरपल तो आप रेशो निकाल सकते हैं चेतरपल का तो 6 into 5 करेंगे तो 30 हो जाएगा और यहाँ पे करेंगे तो 28 हो जाएगा इनको कट कर लीजे यही चेतरपल का रेशो आजाएगा जब तक यह कट होता रहेगा तो आप इसको बिल्कुल कट करते रही है यह 2 से कट करेंगे 15 टाइम यह हो जाएगा 14 टाइम अभी किसी भी कॉमन नंबर से कट नहीं हो सकता है तो यही आपका राइट आंसर हो जाएगा यही रेशो बन जाएगा 15 is to 14 का ठीक है तो काफी सिंपल कोशन है यह भी चलिए एक कोशन था time and work का इसको भी देख लेता है A can complete any work in 12 days A कोई आदमी है या फिर A बंदा है वो 12 दिन में complete कर लेता है किसी work को 12 दिन में ठीक है B 60% more efficient यानि कि जो B की कारियाक सिमता है वो A से 60% अधिक करने की है तो how long will B take to accomplish the same work यानि कि B इस काम को कितना time लेगा काम complete होने में तो यहाँ पर हम क्या करेंगे A अगर 100% work करता होगा तो B 60% efficient है तो यह 160 करेगा अगर यह 100 कार यह करता होगा तो B कितना करेगा 160 करेगा ठीक है भई तो यहाँ पर हम इनका ratio बना लेंगे कि इनकी efficiency ratio क्या है तो 0 से 0 कट करेंगे 2 से कट करेंगे 8 time और 2 से कट करेंगे 5 time यानि कि 5 is to 8 का है निका ratio आगया efficiency का यानि कि A एक दिन में 5 unit work करता है और B एक दिन में 8 unit work करता है इस तरीके से भी आप समझ सकते हैं और A जो है वो 12 दिन में पूरा काम complete कर देता है A जो है वो पूरा का पूरा काम 12 दिन में complete कर लेता है एक दिन में कितना करता है 5 unit work तो हम यहाँ पर total work निकाल सकते हैं total work निकालने के लिए 5 into 12 करेंगे तो total work का आपका 60 आ गया पूचा क्या है कि B अब कितने दिन में करेगा इस work को अगर B से करा जाए तो B एक दिन में 8 unit work करता है efficiency ratio है तो आप 60 को divide कर दीजे 60 को divide कर दीजे 8 से तो कितना आदेगा 7.5 days में यह इसको complete कर देगा तो इस तरीके से कुछ यह question था आसे करता हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा अगर आगे से ऐसा question आता है तो आप easily कर लेंगे ठीक है यहापे सबसे पहले efficiency का ratio बना लिजे efficiency का अगर आपने ratio बना लिए इसका मतलब आपको पता चलिया है कि A कितना काम करेगा एक दिन में और B कितना काम करेगा एक दिन में ठीक है चलिये देखे मैं आपको chapter बता देता हूँ ज्यादा question नहीं मिल पाए है math के time and work से question आ रहे है profit and loss से average से percentage से age से mensuration से tignometry से भी questions आ रहे है फिर यहापे HCF हो गया question था तो आप देखके जाएगा pie chart का भी एक-दो question वैसे मैंने cover करा रखे है अगर आप उनको देख लेंगे तो हाँ से अच्छे से cover हो जाएगा ठीक है अभी एक-दो question और देख लेता है reasoning का reasoning के सबसे पहले मैं chapter बता देता हूँ आपको इस logism से question आ रहे है mirror image से आ रहे है number series से question आ रहे है figure से आ रहे है figure के कहीं तरीके question आपके आ रहे है ठीक है calendar से आपके question आ रहे है blood relation से question आ रहे है alphabet series से आ रहे है coding decoding से आ रहे है analogy से आ रहे है अभी सायद यह तो कोई बता नहीं रहा है बट यहाँ पर statement conclusion के question आज कम सुने हैं ठीक है तो statement conclusion से बहुत थारे question आज थे मैं यह नहीं बूलूँगा कि आपको पढ़के नहीं जाना जिनका एक्जाम है कलोर परसो जरूर पढ़के जाएगा कुछ नहीं पता है थोड़ा बहुत change हो रहा है बाकी इतना change नहीं हो रहा है बट आज जादा सुनने को नहीं मिला है कि statement conclusion से जादा questions आए है ठीक है तो एक दो question हो रहा है यह भी देख लेते हैं एक question था आपका इस तरीके से analogy का 27, 65, 64 और आपका next पूछता क्या आएगा यहाँ पर क्या चलना है देखिए सबसे पहले जो हम इसका करे तो यह 3 का cube हो जाएगा 27 ठीक है यहाँ पर क्या है 4 का cube प्लस 1 किया गया है तो 4 का cube कितना हो जाए 64 प्लस 1 तो 65 आपका यहाँ पर आजाएगा फिर next आपका 64 हो जाएगा 126 is the right answer ठीक है भई एक आपका इस लोग का question मिला है तो इस लोग का question कैसा था some loyan is tiger कुछ loyan आपके tiger है सबसे पहले आपने loyan बना और कुछ cut किया तो कुछ tiger हो गए some tiger is monkey तो आपने कुछ tiger का फिर एक ऐसा part cut किया और उस वो monkey हो गए all monkey is elephant तो सारे के सारे monkey elephant हो जाएंगे इस तरीके सा आपने इसको cover कर लिया है ठीक है तो यहाँ पे कुछ इस तरीके सा भी देखे यह चारो तीन चार option थे वो actual में नहीं पता चले हैं बट यहाँ पे देखे एक option साथ यह था कि some loyan is elephant तो elephant और loyan का तो कोई relation ही नहीं है तो some loyan is elephant कैसे हो सकता है यह नहीं हो सकता है जब तक किसी के बीच में कोई statement ना दी जाए तो आप उसको बिलकुल भी 100% नहीं मान सकते हैं यहाँ पे बोला जाते कि some loyan is elephant मतलब some loyan elephant हो सकते हैं तो वो वाली condition में आप write कर सकते थे ठीक है some monkey is elephant तो monkey तो सारे के सारे ही आपके elephant है तो some भी हो सकते हैं यह आपका write answer हो जाएगा ठीक है तो यह question थे आपके reasoning के math के और कुछ science और current affair के अगर आपने वीडियो हाँ तक देखी 1st September को एक बार चैनल पर widget जरूर करिएगा timing और सब कुछ मैं आपको बताने वाला हूँ 1st September को ठीक है अभी दो दिन और paper analysis है आप भी देखते रहे हैं अगर group D वाले बच्चे वीडियो को देख रहे हैं तो उनको मैं बता दू कि आप भी ये सारी वीडियो देखते रहे हैं आपके लिए भी बहुत helpful रहने वाली है क्योंकि इसी कुछ pattern में आपका question आने वाले है ठीक है फिर मिलते है नेक्स वीडियो में 11 बज़े आप जरूर आईएगा 11 बज़े से online test से स्टार्ट होग तो तब भी आज आईएगा वीडियो को देखने लिए बहुत बहुत धिन्यवाद आपका दिन सुबो